कि अपिए लो फ्रेंड जैमातदी फ्रेंड आज देखिए निव डिजाइन की सॉक्स बनाना बताऊंगी मैं आपको यह देखिए बहुत ही सुंदर बहुत ही कमपेटेवल होती है यह तो इसको मैंने दो कलर से बनाया है आप इसको मल्टी कलर से भी बना सकते हैं यहां पे मल आपको 1-7 बनाना बश्कतीर देखिए नीव बस्क्राइब पांप पूरा बनाने बताऊंगी बहुत ही तरीके के आए गी यह यह बहुत हीत मतनी है यह तो चलिए मिजिश बनाना इसको मतन करते हैं मैंने यह लिए चलिए एद है कि आज अंगुठे वाली सांगोस बनाना स काईद हम ्द्र जागा करेंगे नाखारा काईगर से शाइव मैं डवय कर लिया और एक साइड और पाजा है दो जैसे हैं, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, तंदरा, सोला, ऐसे हम 51 फंदेर डाल लेंगे अब देखे, सबी फंदे हमने डाल लिए, 51 फंदे हैं यह, अब सबी फंदों को हमने उल्टा उल्टा बनाना है पहली सलाई, तो पहला फंदा भी हम ऐसे बना देंगे पूरी सलाई उल्टी उल्टी बना लेते हूं फिर दूसरी सलाई से हम इसमें डिजाइन डालेंगे अब देखे फ्रेंट पहली सलाई हमने पूरी बना ली उल्टे उल्टी अब दूसरी सलाई देखे पहला फंदा हमने सलिप करा एक दो फंदे हमने उल्टे बनाए दागा बीचे करा इस फंदे हम सीधा बनाएंगे फिर दागा आगे तीन फंदे उल्टे एक सीधा तीन फंदे उल्टे एक सीधा पूरी सलाई ऐसे बना देंगे फिर लास्ट मैं दिखाते हूं आपको रहे अब लास्ट मैं देखे तीन उल्टे बना लिए अब लटी सलाई पे जैसे हमारे फंदे हैं वैसे ही इनको बनाएंगे तो तीन फंदे यांपे हमारे ऐसे सीधा एक अई उल्टा तीन सीधे एक उल्टा पूरी सलाई हम ऐसे बना देंगे फिर अगली स्लाइद दिखाते हूँ अब देखिए फ्रेंट अब फिर से हम सीधी स्लाइब पर आगे तो यहां भी हम ऐसे ही बनाएंगे पहला फंदा स्लिप करा दो फंदे हम उल्टे और यह जो तीसरा फंदा है इसको देखिए एक दो दूसरे नंबर से हम एक ऐसे फंदा निकालेंगे ऐसे सेकिंड वाली स्लाइब से दो तीन फंदे फिर हमने उल्टे बनाए अब यह वला फंदा नहीं हम बनाएंगे सेकिंड नंबर से ऐसे एक फंदा निकालेंगे पूरी स्लाई में ऐसे ही कर देंगे हम जो सीधा फंदा है उसको ऐसे सेकेंड नंबर से एक फंदा निकाल लें तो थोड़ा समय इसका बॉर्डर बना लेती हुए फिर आगे दिखाते हूं फिर मैं आगे बताते हूं आपको अब उल्टी स्लाई हम फिर से वैसे बनाएंगे एक फंदा है हमने स्लिप करा दो सीधे एक दो एक फंदा उल्टा फिर धागा पीछे तीन फंदे हमारे सीधे यह हमारा उल्टा तो पूरी स्लाई मैं ऐसे बना लेती हुए भी पिर आगे दिखाते हूं अब देखिए फ्रेंड यहां पे हमारे दिखिए एक दो तीन चार सीधे सीधे आगे अब हमने फंदे डिवाइड करने हैं 40 फंदे हम इस साइड रखेंगे 40 इस साइड और साइड बीच के 11 फंदों पे हम डिजाइन भी बनाएंगे और फंदे भी बढ़ाएंगे तो देखिए एक डिजाइन हम ऐसे आगे तक लेके चलेंगे तीन इसको सेकेंड नमबर से बनाएंगे चार पाँच छे साथ आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, 17, 18, 19, 20 तो 20 फंदे हमारे इस साइड होगे, 20 ही हम इस साइड बनाएंगे और 20 के 11 फंदों को देखे कैसे बनाएंगे अब यहाँ पे 20 फंदे बनाने के बाद एक फंदा हमने यहाँ पे बढ़ा लिया बढ़ाने के बाद धागा आगे करेंगे यह जो हमारे फंदे है इनको ऐसे बनाएंगे तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा फंदे बनाने के बाद एक फंदा फिर हमें याँ पर ऐसे बढ़ा देंगे और फिर एवला सीधा तो नीचे इसे बनाएंगे सैकंड नमबर से इसको धागा आगे करेंगे तीन फंदे उल्टे एक सीधा सैकंड नमबर से तो पूरी स्लाई में बना लेती हूं अगली स्लाई फिर तीन फंदे हमारे सीधे और एक उल्टा और जहां तक हमने फंदे बढ़ायें, वहां तक बना लिती हूँ, फिर दिखाती हूँ उलटी सलाइप अब धागा आगे करेंगे और यह जो बीच वाले फंदे हैं अब हम यहीं पर यह वाला डिजाइन रोक देंगे और यहीं से देखिए दूसरा कलर जोइंट करेंगे और इन 11 फंदों को अब हम ऐसे सभी फंदों को उल्टा-उल्टा इस वाले कलर से बनाएंगे और इस धागे को भी साथ में लेके चलेंगे चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा अब यहीं पर छोड़ दिया अब धागा पीछे करेंगे और यह वाल फंदा हम ऐसे सीधा बनाएंगे अब धागा आगे एक उल्टा जैसे हमारा डिजाइन चल रहा है उसको बैसे चलने देंगे फिर अगली सीधी स्लाइपे दिखाते में आपको आगे हम कैसे बनाएंगे अब देखे फ्रेंड यहां तक बना लिया मैंने यह 20 फंदे और यह 21 फंदा भी हम उल्टा बनाएंगे अब यहां एक फंदा हम बढ़ा देंगे ऐसे बढ़ाने के बाद धागा यह वला आगे करेंगे और यह जो 11 फंदे हैं इनको हम उल्टा उल्टा बनाएंगे ऐसे और इस वाले धागे को भी ऐसे साथ में प्रॉस कराते हुए आगे तक लेके जाएंगे बीच में एक दो बार क्रॉस करा देजिए नहीं तो यह फिर ज्यादा लंबा आ जाएगा धागा पीछे फिर पैर में फसेगा फिर देखिए दो फंदे हमने फिर उल्टे बना लिए अब इस धागे को हम पीछे कर देंगे अब यहां पे हम फंदा बढ़ाएंगे 11 फंदों के बाद हमेशा हमने यहां पे एक फंदा इस वाले कलर से बढ़ा देना है फिर दागा आगे करेंगे और यह फंदा उल्टा दागा पीछे वैसे ही इसको बना देंगे सेकेंड नमबर से फिर तीन फंदे उल्टे अब उल्टी स्लाइब देखिए धागा पीछे करेंगे और यह दो फंदे हम सीधे बनाएंगे यहां पे तीन हो जाएंगे उसके बाद फिर एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे जैसे हमारे डीजाइन चल जाए अब धागा आगे एक धारी हमने इस कलर की बना दी अब एक धारी हम इसी कलर की बनाएंगे ग्यारा फंदों को हम इसी कलर से बना देंगे एक धारी दोनों कलर की बनाते जाएंगे और ग्यारा फंदों के दोनों साइड एक एक फंदा हम बढ़ाते जाएंगे धागा पीछे करेंगे यह दो के gelmiş हम अुछwiet। बनाएंगे यह जान pesticides हो जैसे हमारा डिशाइन चल रहें हैं है अब देखें यहां पे यह हमारे अभी 2 फंद्धे होगे इस स्ला इसीड़ यह पर 3 हो जाएंगे फिर अगली पे तीन उल्टे तो फिर एक फंदा हम सीधा जैसे हमारे डिजाइन चल लाए इसको बैसे हम नीचे तक लेके चलेंगे तो इसकी लेंथ मैं ऐसे complete कर लेती हूँ फिर मैं आगे दिखाती हूँ आगे हमने कैसे बनाना है अब देखें फ्रैंड यह मैंने complete कर लिया है तो इस तरीके से डिजाइन बन के आया है तो 6-7 नमबर के लिए मैंने 1-2-3-4-5-6-7-8 डिजाइन बनाए है अगर इससे छोटा आपको बनाना है तो 1-2-3-4-5-6-7 डिजाइन बना लिजे आप अगर इससे बड़ा बनाना है आपको तो ऐसे आप दो डिजाइन और बढ़ा लिजे तो यहां तक हमारे 83 फंदे हो गए हैं टोटले अब देखें 42 फंदे हम यहां पर बनाएंगे और बीच बाला फंदा जो है उसको हमने दोनों साइड बनाना है तो 42 हम इस साइड बनाएंगे तो देखें अब यहां पूरी स्लाइब उल्टी उल्टी बनाएंगे अब हमने डिजाइन यहीं पर बंद कर देना है चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, उन्निस, बेस, एक्किस, बाइस, तेस, चोविश, पच्चिस, चब्विश, सत्ताई, अठाई, उन्निस, तीज, इकत्तिस, बाइस, तेत्तिस, चोटिस, पैन्तिस, चट्तिस, सेन्ति, अठाति, उन्तारी, चारी, एकतारी, और यह लास्ट का फंदा हम सीधा बनाएंगे बेर अठे, तो देखें, एक, दो, तीन, चार, पांच, और एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे हैं यह ले साइदใหले हैं इनको उन्कों पांच इसससाइद पांच इससाइद और इह बैच वाला nggak इस साइद बनाएंगे तो यहां से एक वर फिर ऐसे बना देंगे तो बीच वाला फंदा हम दोनों साइट डिवाइड करें अब यह वाला हम बाद में बनाएंगे अब यही से हम पीछे मुर जाएंगे आप दूसरी स्लाई का यूज भी कर सकते हैं हम दोनों साइट से उल्ट तो गूह अब दोनों साइट यहज भूट वह लडाने के बादें में आ गया कोई छिलना बताऊंगी इसको हम दोनों साइड एक फ्रेंड दोनों साइड बना ली इस साइड मैंने दस फंदे बंद कर लिये इस साइड में आपको बंद करना बता रही हूं पहला फंदा ऐसे स्लिप करेंगे एक बनाएंगे पीछे वाला उपर से ऐसे उतार देंगे तो एक फंदा हमारा बंद हो गया दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, और ये दस और ये वाला इसे है अब सीधी साइड हमांदर की साइड करेंगे उल्टी बाहर की साइड और इन फंदों को ऐसे दोनों स्लाईयों को ऐसे पकड़ेंगे और सभी फंदों को बंद कर देंगे दोनों स्लाईयों से तो एक इस स्लाई से लेंगे एक फंदा और एक इस से दोका एक कर दिया फिर अगले वाला दुकाइक करेंगे पीछे वाला उपर से उतार देंगे इसे वाला तो मैं इस अभी फंदे बंद कर लेते हूं लास तक फिर सिलना बताती हूं अब लास्ट मैं देखिए ऐसे एक फंदा बचेगा तो इसके अंदर से हमने ऐसे निकाल देना है तो यहां पर नोट लग जाएगा अगर आप चास से ह plot तो देखिए यह जो बैक पार्ड है इसको धागा इसे सिल देंगे फिर में अंगोठे सिलना आपको बताऊंगी यह मैं सिल लेतए nem अब देखिए फ्रेंट बैक साइड तो मैंने सिल ली अब यहाँ यह वाली साइड सिलेंगे तो इसको ऐसे पकड़ेंगे यहाँ पर जो धागा है इसी से मैं इसकी सिलाई करूंगी पहले इसको उपर लेके जाओंगी अगर ऐसे धागा बच्चाता है तो ऐसे सिल लिया गजिए अब ऐसे वी सेब में हम इसको सिलेंगे एक कोने सिलेंगे दूसरे कोने तक दोनों कोनों को अच्छे से मिलाते जाएए बहुती संदर बनके आती है यह ऐसे अब यहां जाके हम इसमें नोट लगा देंगे पहले थोड़ा सा इसको नीचे लेके आएंगे उने पेने लगाएंगे और यह देखिए और यहां पे हम इसको टाइट कर देंगे तो अब मैं सीधा करके दिखाते हूं आपको तो इस तरीके से देखिए फ्रैंड बहुती संदर हमारी सॉक्स बनके कंप्लेट होती है दोनों साइड से और फ्रैंट साइड पे इस तरीके से इस डिजाइन बनके आता है तो फ्रैंड एक बात जुरू ट्राइए किजिए गाइस को बहुती संदर प्रैंड आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना शेर करना सब्सक्राइब करना मेरी चैनल को थेंक यू